Quick IAS, compose your dream.
Hello दोस्तों, quick IAS में आपका स्वागत है। 69 BPSC का जो पेपर है वो 30 सितंबर को है और आज हम लोग बिहार स्पेशल जीएस के अंतर्गत बिहार स्पेशल में आधुनिक बिहार के इतिहास के अंतर्गत हम लोग बिहार में जनजातीय विद्रोह के संभावित क्वेश्चनों की हम लोग आज चर्चा करेंगे। बिहार में कौन-कौन सी जनजातियों ने विद्रोह किया था और किन जनजातियों का संबंध बिहार में जो है आपके इतिहास से जुड़ा हुआ है। उसमें सबसे पहले अगर बात किया जाए, जैसे उसमें नोनिया विद्रोह है, तामड़ विद्रोह है, वहाबी आंदोलन है, कोल विद्रोह है, इसके बाद जो है संथाल विद्रोह है, लोटा विद्रोह है, मुंडा विद्रोह है। यही सबसे क्वेश्चन बीपीएससी में पूछे जा सकते हैं और वो जनजातियों के टॉपिक बहुत ही महत्वपूर्ण हैं। और यहाँ के संभावित क्वेश्चन अगर हम टॉप इसको देख लेंगे और अलग-अलग टॉपिक वाइज हम आधुनिक बिहार के इतिहास के सारे वीडियो आप लोगों को प्रोवाइड करा रहे हैं। हर टॉपिक से जुड़े हुए हम संभावित क्वेश्चन आप तक पहुंचाने का प्रयास लगातार कर रहे हैं। आप लोग चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। और ये सबसे महत्वपूर्ण टॉपिक में से एक है, यहाँ से क्वेश्चन संख्या सबसे ज़्यादा होती है और हर साल यहाँ से क्वेश्चन पूछे ही जाते हैं, तो आपके क्वेश्चन गलत नहीं होने चाहिए। ठीक है, हम लोग शुरू करते हैं पहले क्वेश्चन की ओर। पहला क्वेश्चन है, बिहार का कौन सा क्षेत्र में सन्यासी विद्रोह का केंद्र था? सन्यासी विद्रोह कब हुआ था? 1776 में, 77 में। और सन्यासी विद्रोह का केंद्र बिहार में कौन सा क्षेत्र था? तो ये पूर्णिया का क्षेत्र था, जहां पर जो है सन्यासी विद्रोह हुआ था। बिहार में ये सबसे महत्वपूर्ण केंद्र था पूर्णिया, जहां पर सन्यासी विद्रोह हुआ था। और ये कब हुआ था ये डेट भी आपको याद रखना है। तो यहीं से तीन चार क्वेश्चन बन सकते हैं कि सन्यासी विद्रोह कब हुआ था, उसका केंद्र बिहार में कहाँ पे था। तो इस तरह के क्वेश्चन बीपीएससी में अक्सर पूछे जाते हैं, तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिहार में नोनिया विद्रोह जो 1770 और 1800 के मध्य हुआ था, इसके दौरान निम्न में से कौन सा जिला प्रभावित हुआ था? मतलब अर्थात क्वेश्चन का कहना यह है कि नोनिया विद्रोह जब हुआ था तो इसका डेट आपको याद रखना है, कब? 1770 से 1700 जो है वो लेकर के आगे 1800 तक ये विद्रोह हुआ था। ठीक है, ये विद्रोह का क्षेत्र बिहार के किस किस जिले में था, ये क्वेश्चन पूछा गया है। ठीक है, तो ये सारण जिले में भी था, वैशाली में था और पूर्णिया में था। तो इसका आंसर हो जाएगा डी, उपयुक्त में से एक से अधिक। और नोनिया लोग जो है सोरे का व्यापार करते थे और यही से जुड़ा उनका विद्रोह था। ठीक है, तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण पॉइंट है, इसको याद रखिएगा। ऐसे क्वेश्चन बीपीएससी में बहुत ज़्यादा आजकल पूछे जाने लगे हैं। ठीक है, नेक्स्ट है, छोटा नागपुर पठार की जो जनजातियाँ वहाँ पाई जाती हैं उसमें एक छोटा नागपुर जनजाति विद्रोह कब हुआ था? ये क्वेश्चन है, तो इसका आंसर है 1800 में हुआ था, तो इसका आंसर हो जाएगा बी। नेक्स्ट है, मुंडाओं ने विद्रोह कब खड़ा किया था? तो बिरसा मुंडा के नेतृत्व में जो मुंडाओं ने विद्रोह किया था, यह विद्रोह 1899 में हुआ था। तो ये डेट आप याद रखना, ये क्वेश्चन कई बार बीपीएससी में पूछा जा चुका है। नेक्स्ट है, मुंडा विद्रोह का नेता कौन था? तो मुंडा विद्रोह का नेता बिरसा मुंडा थे और बिरसा मुंडा को मुंडा के लोग भगवान का दर्जा दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुंडाओं ने विद्रोह खड़ा किया था, तो मुंडाओं का विद्रोह कब हुआ था? 1899 में हुआ था और ये बहुत महत्वपूर्ण डेट है, आपको इनको याद रखना है। ये क्वेश्चन बीपीएससी में पूछा भी जा चुका है। नेक्स्ट है, मुंडा विद्रोह का नेता कौन था? तो मुंडा विद्रोह का नेता बिरसा मुंडा थे और बिरसा मुंडा को मुंडा लोग भगवान का दर्जा दिया था, तो इसका आंसर हो जाएगा ए। नेक्स्ट है, बिरसा मुंडा का जन्म स्थान कहाँ है? तो बिरसा मुंडा का जन्म स्थान है, इसका आंसर हो जाएगा ए, उलीहातू। उलीहातू में जो है बिरसा मुंडा का जन्म हुआ था और इनका कार्यक्षेत्र रांची में था। तो बिरसा मुंडा का जन्म किस स्थान पे हुआ, ये भी क्वेश्चन आजकल पूछे जाने लगे हैं, तो इतने डीपली हमें जाकर के इनको अच्छे से याद करने की जरूरत है। नेक्स्ट है, बिरसा मुंडा के बचपन का क्या नाम था? तो मुंडा जो बिरसा मुंडा जी थे, इनके बचपन का जो नाम था वो था दाऊद मुंडा। इनको बचपन में दाऊद मुंडा के नाम से जाना जाता था। नेक्स्ट है, बिरसा मुंडा के गुरु का नाम क्या था? तो बिरसा मुंडा के गुरु का नाम था आनंद पांडे। आनंद पांडे ही बिरसा मुंडा के गुरु थे और इन्होंने ही इनको जो है तीर धनुष आदि सबका प्रशिक्षण दे रखा था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 1899 और 1900 के मुंडा क्रांति का नेता कौन था? तो इस तरह के क्वेश्चन घुमा फिरा के पूछे जाते हैं और सबका आंसर है बिरसा मुंडा है। नेक्स्ट है, बिरसा मुंडा ने एक समय ईसाई धर्म स्वीकार कर लिया था। आप शायद आप लोगों को नहीं पता होगा, बिरसा मुंडा ने एक समय में ईसाई धर्म स्वीकार कर लिया था और उस समय उनका नाम क्या था? ये क्वेश्चन बहुत ही महत्वपूर्ण है, ये पूछा जा सकता है एग्जाम में। तो बिरसा मुंडा ने ईसाई धर्म कुछ समय के लिए स्वीकार किया था और ये पैगंबर की भी उपाधि ले रखा था और उस समय जब इन्होंने ईसाई धर्म स्वीकार किया था तो इनका नाम क्या पड़ गया था? तो इनका नाम पड़ गया था ए, बिरसा डेविड। ये बिरसा डेविड के नाम से कहलाते थे कब? जब इन्होंने ईसाई धर्म को स्वीकार किया था तब। तो इसका आंसर हो जाएगा ए। ये बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, याद रखिएगा।
नेक्स्ट है कि जनजातीय नेता को उसके अनुयायी भगवान, धरती आबा या विश्व पिता का अवतार और नया पैगंबर मानते थे। ठीक है, तो इतनी सारी उपाधियां किसको मिली थी? बिरसा मुंडा को मिली थी। तो इसका आंसर हो जाएगा ए। ठीक है, नेक्स्ट है, किसे धरती आबा या धरती का पिता कहा जाता था? ये क्वेश्चन थोड़ा अलग करके पूछा गया है, बिरसा मुंडा। तो बिरसा मुंडा से जितने ही क्वेश्चन बन सकते हैं मैंने सारे दे दिया है, कोई भी क्वेश्चन आ जाए तो आपका वो सही हो जाए। नेक्स्ट है, बिरसा मुंडा ने अपने किस विश्वस्त सहयोगी को भर-, लोगों की भर्ती और सैन्य प्रशिक्षण का कार्य सौंपा था? तो बिरसा मुंडा ने अपने किस जो है विश्वसनीय को लोगों की भर्ती और प्रशिक्षण, सैन्य प्रशिक्षण का कार्य सौंपा था? उनका नाम था गया मुंडा। और गया मुंडा ने ही प्रशिक्षण के दे करके लोगों को जो है तैयार करते थे, बिरसा मुंडा के आंदोलन के लोगों के लिए एकजुट करने का काम उन्होंने किया था। तो इसका जो आंसर हो जाएगा गया मुंडा। नेक्स्ट है, बिरसा मुंडा का लक्ष्य क्या था? तो बिरसा मुंडा का लक्ष्य था आंतरिक शुद्धिकरण, विदेशी राजा की समाप्ति और ब्रिटिश समर्थक जमींदारों से मुक्ति, तीनों उद्देश्य था। तो इसका आंसर हो जाएगा डी। ठीक है, उपयुक्त में से एक से अधिक। नेक्स्ट है, बिरसा को सोते हुए कब पकड़ा गया? ये क्वेश्चन भी आया हुआ था। तो बिरसा सो रहे थे और इनके कुछ दोस्त पाँच सौ रुपये में ब्रिटिश सरकार से बिक गए, उन्होंने बता दिया। और बिरसा मुंडा तीन मार्च उन्नीस सौ को एक चारपाई पे सोते हुए पकड़े गए और वहीं पर जो है इनको ला करके रांची जेल में बंद कर दिया गया और धीरे धीरे जहर दे करके इनकी डेथ हो गई। तो बिरसा मुंडा को कहाँ सोते हुए पकड़ा गया था? ये क्वेश्चन आया हुआ है बीपीएससी में, तीन मार्च को पकड़ा गया था उन्नीस सौ में, याद रखिएगा। तो इसका आंसर हो जाएगा सी। नेक्स्ट है, जनजाति और जिले के भिन्न जोड़े में से कौन सा जोड़ा सही नहीं है? ठीक है, तो जो पहला जो आंसर है, इसका जो पहला ऑप्शन है संथाल बांका। ठीक है, तो जो संथाल लोग हैं वो बांका में उन्होंने विद्रोह किया था। खरवार भागलपुर में बिल्कुल सही है, लेकिन मुंडा जमुई में नहीं है, जबकि मुंडा रांची के क्षेत्र में था। तो इसका आंसर हो जाएगा बी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिरसा मुंडा का कार्य क्षेत्र कौन सा था? तो बिरसा मुंडा का कार्य क्षेत्र था रांची। इन्होंने रांची के क्षेत्र में जो है अपना आंदोलन किया था। नेक्स्ट है, उलगुलान विद्रोह किससे संबंधित है? तो याद रखिएगा बिरसा मुंडा को उलगुलान भी कहा जाता था, तो उलगुलान विद्रोह का संबंध बिरसा मुंडा से है, तो इसका आंसर हो जाएगा सी। नेक्स्ट है, बिरसा मुंडा किसके पक्ष में थे? तो बिरसा मुंडा झारखंड राज्य के पक्ष में थे, तो इसका आंसर हो जाएगा ए। नेक्स्ट है, संथाल विद्रोह अठारह सौ पचपन और सत्तावन तक जो फैला हुआ था वो कहाँ पर फैला हुआ था? ठीक है, तो जो इसका जो आंसर है वो हो जाएगा आपको याद रखना वर्धमान से भागलपुर तक। तो वर्धमान बंगाल से लेकर के भागलपुर तक राजमहल की पहाड़ी आसपास पूरे क्षेत्र में संथाल विद्रोह फैला हुआ था। ठीक है, तो इसका आंसर हो जाएगा सी।
नेक्स्ट है, उस क्षेत्र की पहचान कीजिए जहां संथालों ने 1855-56 में अपनी सरकार की घोषणा की थी। ठीक है, तो इसका जो आंसर हो जाएगा वही भागलपुर राजमहल के क्षेत्र में इन्होंने ये विद्रोह किया था संथालों ने। नेक्स्ट है, सिद्धू, कान्हू, चांद और भैरव नामक चार भाइयों का संबंध निम्न में से किस विद्रोह से है? इस तरह क्वेश्चन अक्सर एग्जाम में आते हैं। ठीक है, तो इसका आंसर है संथाल से। संथाल विद्रोह के ये चार जो भाई थे, यही चारों ने लीड किया था और संथाल विद्रोह को जो है इन्होंने बहुत व्यापक स्तर पर पहुंचाया था। ठीक है, नेक्स्ट है, संथाल विद्रोह का दमन किसने किया था? उस अंग्रेज का नाम बताना है जिसे संथाल विद्रोह को समाप्त किया था, तो वो कैप्टन अलेक्जेंडर थे जिन्होंने संथाल विद्रोह को समाप्त किया था। तो इसका आंसर हो जाएगा बी। नेक्स्ट है, किस जनजातीय विद्रोह की चर्चा कार्ल मार्क्स ने अपनी पुस्तक नोट्स ऑन इंडियन हिस्ट्री में की है? ये बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है कि कार्ल मार्क्स पूछा जाए, कार्ल मार्क्स ने किस विद्रोह की चर्चा अपने पुस्तक नोट्स ऑन इंडियन हिस्ट्री में की है? ये क्वेश्चन बहुत ही महत्वपूर्ण है और इसका आंसर हो जाएगा संथाल। तो कार्ल मार्क्स ने संथाल विद्रोह की चर्चा अपने जो है पुस्तक में की है। ये बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, याद रखिएगा। नेक्स्ट है, दामिन एको क्षेत्र का विस्तार था। तो दामिन ओको जो है उस क्षेत्र को कहते हैं जहां संथालों का विद्रोह हुआ था। तो राजमहल से लेके जो है भागलपुर का जो ये क्षेत्र है इसी को दामिन एक कोह के नाम से जाना जाता था, जो संथाल विद्रोह का प्रमुख केंद्र था। तो इसका आंसर हो जाएगा ए। नेक्स्ट है, खरवार आंदोलन का केंद्र नेतृत्व किसने किया था? तो याद रखिएगा, खरवार आंदोलन का नेतृत्व किसने किया था? तो इसका जो आंसर हो जाएगा भागीरथी माझी। भागीरथी माझी नामक जो है जनजाति के नेता थे, इन्होंने ही खरवार विद्रोह किया था। और किस क्षेत्र में किया था? तो ये किया था भागलपुर के क्षेत्र में। तो इसका आंसर हो जाएगा सी। नेक्स्ट है, किस जनजातीय आंदोलन को सफाहोर आंदोलन के नाम से भी जाना जाता है? तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है और इसका आंसर हो जाएगा खरवार आंदोलन। ठीक है, नेक्स्ट है, ताना भगत आंदोलन की शुरुआत किसने की थी? तो ताना भगत आंदोलन छोटा नागपुर के पठार में हुआ था और इसकी शुरुआत जतरा भगत ने की थी। तो इसका आंसर हो जाएगा बी। नेक्स्ट है, किसके नेतृत्व में ताना भगत असहयोग आंदोलन में भाग लेकर पहली बार स्वतंत्रता आंदोलन में शामिल हुए थे? ये बहुत महत्वपूर्ण याद रखिएगा कि ताना भगत आंदोलन असहयोग आंदोलन में भी नेतृत्व किया था और ताना भगत जो है इन्होंने समर्थन किया था किसके साथ मिल करके, सिद्धू भगत के साथ मिलकर के इन्होंने असहयोग आंदोलन में आंदोलनकारियों का साथ दिया था। तो इसका आंसर हो जाएगा सी।
नेक्स्ट है, विशुद्ध गांधीवादी तरीके से लड़ा गया पहला आदिवासी अहिंसक आंदोलन कौन था? ऐसा कौन सा आदिवासी आंदोलन था जो अहिंसक आंदोलन था जिसमें हिंसा नहीं हुई थी और वो विशुद्ध गांधीवादी आंदोलन था? तो इसका आंसर हो जाएगा ताना भगत आंदोलन। ताना भगत आंदोलन बिल्कुल गांधीवादी आंदोलन पर आधारित था। नेक्स्ट है, किस आदिवासी आंदोलन में परंपरागत अर्थात झूम खेती की तरफ लौटने का आह्वान किया गया था? तो झूम खेती उसे कहते हैं जो जंगल को साफ करके खेती करते हैं और ये ताना भगत आंदोलन से इसका संबंध है, तो इसका आंसर हो जाएगा ए। नेक्स्ट है, झारखंड की सभी जनजातीय भाषाएं मुंडा समूह की हैं। द्रविड़ समूह की भाषा कुरुख, कोरक और माल्टो किसके द्वारा बोली जाती हैं? ठीक है, तो झारखंड में सभी जनजातियों का संबंध मुंडा समूह से है, लेकिन द्रविड़ समूह, और द्रविड़ समूह किसे कहते हैं? दक्षिण भारत जनजातियों को कहते हैं। तो वहां पर ये जो बोलियां बोली जाती हैं जिसे हम कुरुख कहते हैं, कोरक कहते हैं या माल्टो कहते हैं, ये किस जनजाति द्वारा बोला जाता है? तो जो इसका जो आंसर है वो हो जाएगा उराव और सोरिया जनजाति के द्वारा। तो इसका आंसर हो जाएगा सी। नेक्स्ट है, फराजी आंदोलन के विरोध में अठारह सौ तिरानवे में ढाका में ताई यूनी आंदोलन किसने चलाया था? तो ये जौनपुर के करामत अली थे और इन्होंने ही यह आंदोलन ढाका में चलाया था। तो इसका आंसर हो जाएगा सी। नेक्स्ट है, 1855 ईस्वी में संथालों ने किस अंग्रेज कमांडर को हराया था? तो संथालों ने किस अंग्रेज कमांडर को हराया था? इसका आंसर हो जाएगा मेजर बारो। मेजर बारो को इन्होंने पराजित किया था। तो जो इसका जो आंसर है वो हो जाएगा सी। लिखा है अगला क्वेश्चन, यदि नील की खेती करने से छूट चाहते हो तो नील के किसानों को कौन सा क्षतिपूर्ति कर देना पड़ता था? ठीक है, वो ऐसा कौन सा कर था कि जो किसान दे देगा तो उसे नील की खेती से छूट दे दी जाएगी। उस कर का नाम बिहार में क्या था? तो उस कर का नाम था बिहार में तवान। तवान नामक कर देने पर नील की खेती से लोगों को छूट मिलती थी। ये क्वेश्चन, ऐसे क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं जो बहुत ही महत्वपूर्ण है। नेक्स्ट है, रुदन मुंडा और कुटा मुंडा का संबंध किस विद्रोह से है? ठीक है, तो इसका जो संबंध है वो किस विद्रोह से है, ये बहुत ही महत्वपूर्ण है और यह है तमाड़ विद्रोह से है। तो इसका आंसर हो जाएगा ए। तो बिहार में तमाड़ विद्रोह भी हुआ है। नेक्स्ट है, बिहार के सुप्रसिद्ध संत सैफुद्दीन मनेरी का संबंध सूफियों के किस संप्रदाय से था? ठीक है, ये बिहार के प्रमुख बहुत संत थे और इनका संबंध फिरदौसी संप्रदाय से था। तो इसका आंसर हो जाएगा सी।
नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से निम्नलिखित को सुमिलित कीजिए और कोड की सहायता से सही उत्तर चुनिए। ठीक है, तो कोल विद्रोह कब हुआ था? तो कोल विद्रोह हुआ था 1831-32 में। भूमिज विद्रोह कब हुआ था? यह हुआ था 1832-33 में। संथाल विद्रोह कब हुआ था? 1855-56 में। और मुंडा विद्रोह कब हुआ था? 1899 और 1900 में। तो इसका आंसर हो जाएगा ए। ठीक है, तो इस तरह से चार जनजातियों को लेकर के एक ही क्वेश्चन में चार क्वेश्चन आपसे पूछे जा सकते हैं। ठीक है, आज यहाँ पर जैसे इस क्वेश्चन में यहाँ पे क्या दे दिया है, डेट, हो सकता है यहाँ नेता का नाम भी दे दे, तो इस तरह के क्वेश्चन भी आपसे पूछे जाएंगे। तो नेता और क्षेत्र और खास करके इसका वर्ष, ये तीन चीजें अच्छे से याद रखना है। तो इसका आंसर हो जाएगा ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में वहाबी आंदोलन प्रारंभ किसने किया था? वहाबी आंदोलन भारत में किसने प्रारंभ किया? इसका आंसर हो जाएगा बी, सैयद अहमद। ठीक है, सैयद अहमद ने इसका जो है शुरुआत किया था और ये बरेली के रहने वाले थे, तो इन्हें हम राय बरेली भी कहा जाता था। ठीक है, और इन्होंने वहाबी आंदोलन शुरू किया था। दिल्ली में जो लोटस टेम्पल है वो वहाबी आंदोलन का ही टेम्पल है। ठीक है, और याद रखिएगा वहाबी आंदोलन की शुरुआत कहाँ हुई थी? सऊदी अरब में हुई थी और भारत में इसे सैयद अहमद ने शुरू किया था। तो इसका आंसर हो जाएगा बी। नेक्स्ट है, वहाबी आंदोलन का मुख्य केंद्र कहाँ था? ये बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है और वहाबी आंदोलन का मुख्य केंद्र था पटना। ठीक है, पूरे भारत में पटना ही वहाबी आंदोलन का मुख्य केंद्र था, तो इसका आंसर हो जाएगा सी। नेक्स्ट है, वहाबी आंदोलन का उद्देश्य क्या था? तो वहाबी जो आंदोलन है इसका जो उद्देश्य है बहुत ही महत्वपूर्ण है और इसका उद्देश्य क्या था? जो है सामाजिक और धार्मिक सुधार करना, बिल्कुल सही। दूसरा, मुसलमानों पर पड़ने वाले पश्चात प्रभावों को रोकना, पश्चिमीकरण को रोकना, ये भी सही था। भारत में ब्रिटिश सत्ता की समाप्ति करना, ये भी सही था। तो इसका आंसर हो जाएगा डी। ठीक है, इनका सभी उद्देश्य था। नेक्स्ट है, भारत में वहाबी आंदोलन के मुख्य नेता कौन थे? तो भारत में वहाबी आंदोलन के अगर मुख्य नेता की बात की जाए तो यह विलायत अली और इनायत अली, ये दोनों अली बंधु थे और इन्होंने ही भारत में वहाबी आंदोलन खास करके बिहार में लोकप्रिय बनाया था। तो इसका आंसर हो जाएगा ए। नेक्स्ट है, 1830 के दशक में पटना केंद्र किसका था? तो 1830 के दशक में पटना केंद्र किसका था? वहाबी आंदोलन का। और यह भी याद रखिएगा, वहाबी आंदोलन भारत का सबसे संगठित आंदोलन था पूरे इतिहास में, यह भी याद रखिएगा। इसका आंसर हो जाएगा सी। नेक्स्ट है, भारत में वहाबी आंदोलन के प्रवर्तक सैयद अहमद पटना कब आए थे? ठीक है, तो भारत में वहाबी आंदोलन के संस्थापक कौन थे? सैयद अहमद थे। और ये पटना कब आए थे, ये क्वेश्चन पूछा गया है, तो वो 1821 में पटना आए थे। ठीक है, नेक्स्ट है, वहाबी आंदोलन के एक प्रमुख नेता मौलवी अहमदुल्ला के पिता थे, कौन थे? तो ये इनके पिता कौन थे? तो इसका जो आंसर है वो हो जाएगा विलायत अली। तो विलायत अली और उनके बेटे सब वहाबी आंदोलन से जुड़े हुए थे।
नेक्स्ट है, वहाबी आंदोलन के किस नेता को पटना के सादिकपुर के सदस्यों ने अपना आध्यात्मिक नेता माना था? ठीक है, तो पटना के सादिकपुर में किसे किसे आध्यात्मिक नेता मान लिया गया था? सैयद अहमद बरेलवी को। ये बरेली के रहने वाले थे, तो इसलिए इनको बरेलवी कहा जाता था। नेक्स्ट है, वहाबियों ने सीमांत क्षेत्र में अपना राज्य कहाँ स्थापित किया था? तो सीमांत क्षेत्र में इन्होंने अपना राज्य कहाँ स्थापित किया था? सिताना में। सिताना में, तो इसका आंसर हो जाएगा सी। ठीक है, नेक्स्ट है, पटना स्थित वहाबियों का केंद्र कहलाता था। तो पटना में जो वहाबियों का केंद्र था उसे हम काफिला कहते थे, तो इसका आंसर हो जाएगा ए। तो वहाबी आंदोलन से हर एंगल से मैंने क्वेश्चन बना दिया है, कहीं से भी अगर आपसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाए तो आपका क्वेश्चन गलत ना होने पाए, यही हमारा उद्देश्य है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। वहाबियों से प्रेरित होकर पूर्वी बंगाल में कौन सा आंदोलन प्रारंभ हुआ था? तो वहाबी आंदोलन से प्रभावित होकर के पूर्वी बंगाल में जो आंदोलन प्रारंभ हुआ था उसे फैराजी आंदोलन कहते हैं, तो इसका आंसर हो जाएगा बी। ठीक है, नेक्स्ट है, वहाबी नेताओं में किसको उम्र कैद और काला पानी की सजा हुई थी? तो ऐसा कौन सा वहाबी नेता था जिसे उम्र कैद और काला पानी की सजा हुई थी? तो इसका आंसर हो जाएगा डी, सभी को, अब्दुल रहीम को भी, याहिमा अली को भी और अहमदुल्ला को भी। तो इसका आंसर हो जाएगा डी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, वहाबी अपने अनुयायी को क्या कहते थे? तो जो उनके शिष्य होते थे उनको क्या कहते थे? तो इसका आंसर हो जाएगा सी, वहानुमानी। इन्हें वहानुमानी के नाम से पुकारा जाता था, तो इसका आंसर हो जाएगा सी। ठीक है, नेक्स्ट है, बिहार में स्वतंत्रता संग्राम में किस आंदोलन का महत्वपूर्ण स्थान है? तो बिहार में स्वतंत्रता आंदोलन में किस आंदोलन का सबसे ज्यादा महत्व है? तो वह है आपका वहाबी आंदोलन का, तो इसका आंसर हो जाएगा ए। नेक्स्ट है, पटना के किस वहाबी नेता का स्वात के शासक सैयद अकबर शाह ने स्वागत किया था? स्वात कहाँ है? अफगानिस्तान में है, और वहां के शासक सैयद अहमद शाह ने पटना के किस वहाबी नेता का स्वागत किया था? तो ये हो जाएगा आपका सी, इनायत अली और विलायत अली, इनका स्वागत किया गया था। किसने? तो ये स्वात के सैयद अकबर के जो शाह थे उन्होंने इसका इनका स्वागत किया था। नेक्स्ट है, बिहार के वहाबी नेताओं में आजीवन कारावास की सजा निम्नलिखित में से किसे मिली थी? तो आजीवन कारावास की सजा किसको दी गई थी? तो जो इसका जो आंसर है वो हो जाएगा अहमदुल्ला को दी गई थी आजीवन कारावास की सजा। नेक्स्ट है, किस गवर्नर जनरल ने अठारह सौ चौरासी में शेष बचे वहाबी कैदियों की रिहाई की थी? तो वहाबी कैदी जो जेल में बंद थे तो उनको किस गवर्नर जनरल ने छोड़ दिया था? लॉर्ड रिपन ने। तो लॉर्ड रिपन बहुत उदारवादी वायसराय थे हमारे यहाँ के, और इन्होंने जो है वहाबियों को रिहाई, उनको जेल से छोड़ दिया था।
नेक्स्ट है, वहाबी आंदोलन के समय पटना का कमिश्नर कौन था? तो वहाबी आंदोलन के समय पटना का कमिश्नर कौन था? विलियम टेलर। तो विलियम टेलर ने कई जो है वो, क्योंकि वहाबी आंदोलन का केंद्र पटना ही था, तो कई लोगों को इस, इसने जो है जेल में बंद किया था, इसलिए इसका काफ़ी महत्व है। तो वहाबी आंदोलन से लगभग लगभग सारे क्वेश्चन हमने मेंशन हमने किया है। नेक्स्ट है, पटना के अंतिम मुख्य वहाबी नेता कौन थे? तो अंतिम मुख्य वहाबी नेता अगर बात करते हैं तो ये अहमदुल्ला ही थे, जिन्हें आजीवन कारावास की सजा मिली थी। नेक्स्ट है, बिहार में लोटा विद्रोह कब हुआ था? तो लोटा विद्रोह कब हुआ था? तो याद रखिएगा बहुत ही महत्वपूर्ण है और यह अठारह सौ छप्पन में हुआ था। लोटा विद्रोह क्यों हुआ था ये भी बता देता हूँ, उससे पहले ये क्वेश्चन देख लेते हैं। बिहार में लोटा विद्रोह किस जेल में हुआ था? मुजफ्फरपुर जेल में। तो मुजफ्फरपुर के जेल के कैदियों को पीतल का लोटा दिया, दिया जाता था जिसमें वो पानी पीते थे। अंग्रेजों ने उस लोटे को हटा दिया और उसके स्थान पर दे दिया कौन सा? तो उसके स्थान पर दे दिया घड़ा दे दिया। इसीलिए कैदियों ने विद्रोह कर दिया था और उसी को इतिहास, बिहार के इतिहास में लोटा विद्रोह कहा जाता है, जो मुजफ्फरपुर की जेल में हुआ था। नेक्स्ट है, बिहार के मुजफ्फरपुर में लोटा विद्रोह किसके द्वारा किया गया? तो बिहार में लोटा विद्रोह जो है वहाँ के जो है किसके द्वारा? तो वहाँ के मुजफ्फरपुर के कैदियों के द्वारा किया गया। तो इसका आंसर हो जाएगा बी। ठीक है। नेक्स्ट है, बिहार के किस क्षेत्र में नोनिया विद्रोह किया गया था? तो बिहार के किस क्षेत्र में नोनिया विद्रोह हुआ था? तो जो इसका आंसर हो जाएगा सी, तिरहुत, हाजीपुर, सारण, पूर्णिया। तो इसका आंसर हो जाएगा सी। नेक्स्ट है, तामड़ विद्रोह बिहार में कब हुआ था? तो बिहार में तामड़ विद्रोह कब हुआ था? तो इसका आंसर हो जाएगा ए, 1789 से 1794 तक ये विद्रोह चला था, तामड़ विद्रोह। ठीक है। नेक्स्ट है, तामड़ विद्रोह किस जनजाति द्वारा किया गया था? तो तामड़ विद्रोह किस जनजाति द्वारा किया गया था? तो इसका जो आंसर है वो है उरांव जनजाति द्वारा किया गया था। तो इसका आंसर हो जाएगा बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिहार में किस समुदाय के द्वारा सोरा उत्पादन का मुख्य कार्य किया जाता था? नोनिया समुदाय के द्वारा। तो इसका आंसर हो जाएगा ए। और इन्होंने इसी कारण विद्रोह भी किया था। और ये सोरा किसको बेचते थे? यूरोपीय कंपनियों को, और जिससे वो बारूद बनाते थे। इनको कम दाम दिया गया था, इसीलिए नोनिया विद्रोह हुआ भी था सोरा उत्पादन को लेकर। नेक्स्ट है, कोल विद्रोह किस क्षेत्र में हुआ था? तो कोल विद्रोह अठारह सौ इकतीस बत्तीस में हुआ था और किस क्षेत्र में किया गया था? तो याद रखिएगा ये आपका छोटा नागपुर के पठार के क्षेत्र में किया गया था। तो ये इतने महत्वपूर्ण जो है क्वेश्चन हमने विद्रोह से डाल दिया है आपको यूट्यूब पे, आप इसको अच्छे से देख लीजिएगा। किसी क्वेश्चन में कोई डाउट हो कमेंट करके पूछ लीजिएगा। और ये सारे क्वेश्चन बहुत ही महत्वपूर्ण है और सब बिहार के जनजातियों से जुड़े हुए हैं, इसलिए किसी भी क्वेश्चन को आप छोड़िएगा मत, अच्छे से सारे क्वेश्चन को देखिएगा। वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और इसको शेयर भी कीजिएगा अपने दोस्तों को, जो है जिससे वो लोग भी इसका लाभ उठा सकें। Okay, thank you.